रोज रासी करनाटक के एक छोटे से शहर की ने था शहर में कई दिनों से काफी हलचल मची हुई थी रोज रात में शहर का कोई ना कोई मर्ड घर से गायब हो रहा था ये खबर सुनकर बेंकट नाम का एक रिपोर्टर उस शहर में पहुचा शाम के कोई छह ही बज़े होंगे पर शहर के लोग जल्दी जल्दी अपनी दुकाने बंद करके घर लोट रहे थे बेंकट ने देखा कि हर घर के बाहर कनड़ा में नालेबा यानि कल आना ऐसा लिखा है उसने महां एक पुजारी को रोख के पूछा कि शहर में है सब क्या हो रहा है उस पुजारी ने उसे बताया कि शहर में एक लाल साड़ी वाली चुड़ेल गूँ रही है वो रोज रात में घर घर जाके जोर से दर्वाजा खटखथाती और घर के अंदर जो भी मर्द है उसका नाम पुकारती कोई भी आदमी उसकी आवाज को नजर अंदाज नहीं कर पाती और दर्वाजा खोल देखाती कहते हैं वो चुड़ेल उसे अपने बश्च में करके कहीं दूर ले जाती है और मार देती इसी लिए शहर के लोगों ने उससे बचने के लिए घर के बाहर नालेबा लिखना शुरू किया जिसे पढ़के वो आज नहीं बलकि कल आए और यही सिल्चला जारी रही इतना कहकर वो पुचारी जल्दी जल्दी अपने घर के रस्ते चला गया वेंकट को कल के अकबार के लिए अच्छी कहानी तो मिल गई पर कुछी दूर जाते ही उसका स्कूटर पंक्चर हो गया अंधेरा हो चुका था और सब लोग अपने घर के अंदर जा चुके थे अचानक से वेंकट को लगा कि उसके आसपास कोई है तो वो स्कूटर लिए तेजी से आगे चलने लगा किसी ने बहुत ही मधूर आवाज में उसका नाम पुकारा वेंकट वेंकट ने जैसे ही स्कूटर के शीशे की ओर देखा वो स्कूटर बहुत तेजी से आगे भागा वो एक चोटे से मकान में जाके चिप गया और दर्वाजा अंदर से कसके बंद कर लिया दर्वाजे पर जोड़ जोड़ से खटखट होने लगी और उसे अजीबो गरीब आवाजें सुनाई देने ले लेकर बुरी तरह डरा हुआ था कुछ देर बाद जब सारी आवाजें शान्त हुई तो उसने बहुत हिम्मत करके दर्वाजा खोला तो वहाँ कोई नहीं था पर फिर सुबा हुई तो बैंकट उसी घर में विहोशी की हालत में पड़ा मिला वो दिन था और आज का दिन बैंकट को कभी समझ नहीं आया कि उस रात उसके साथ क्या हुआ शहर के लोगों ने कहा कि वो उस शहर का नहीं है शायद इसलिए बज़िया कुछ महीनों बाद उस चुडैल का कोई किस्सा सुनने में नहीं आया आज भी उस शहर के लोगों ने अपने घर के बाहर नालेबा यानि कल आना ऐसा लिखा है फिल्म स्त्री इसी सची कहानी पर अधारत है सब्सक्राइब करें और सुनिये हर मंडे